26 जनवरी गणतंत्र दिवस के मौके पर जो कुछ हुआ, तस्वीरें शर्मनाक थीं। इस दिन जहां एक तरफ दुनिया भर की नज़र इस देश के शौर्य पर थी, इस देश के शौर्य की तस्वीरें देखनी थी, वहीं दूसरी तरफ हिंसा देखी गई, दूसरी तरफ पथराव देखा गया, दूसरी तरफ कुछ ऐसा देखा गया जो आज तक इतिहास में नहीं देखा गया था। लाल किले की प्राचीर पर चढ़कर खुद का अलग झंडा लहरा दिया गया। आपको दिखा दूं कि इसके बाद माहौल क्या है। माहौल जानने के लिए हम आ पहुंचे Ghazipur Border, जहां पर इससे पहले हज़ारों की संख्या में किसान, जो कि लाखों तक संख्या पहुंच चुकी थी, यहां पर मौजूद थे। तमाम तरीके की व्यवस्थाएं हो रही थी और तमाम तरीके से आंदोलन चल रहा था। लेकिन कल जिस तरीके से ट्रैक्टर की परेड हुई, उसके बाद यहाँ पर माहौल थोड़ा सा हल्का नज़र आ रहा है। आपको बता दें, पीछे जो मीडिया सेल लगाया गया था, अब वो मीडिया सेल जो है वो यहाँ से गायब हो चुका है। यहाँ पर जो एक टेम्पू टाइप के, तंबू टाइप के लगाए हुए थे, वो तंबू अब नज़र नहीं आ रहे, तंबू हटा दिए गए हैं। और इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं, जब हम Ghazipur Border पर, जहां पर यहां पर आपको हज़ारों की संख्या पहले दिखती थी, वहां पर अब खाली पत्तल दिख रहे हैं, खाली प्लेटें दिख रही हैं, गंदगी दिख रही है। जो नहीं दिख रहा है वो यहाँ की भीड़। जैसी भीड़ यहाँ पर पहले नज़र आ रही थी, उस भीड़ पर कहीं ना कहीं फ़र्क और असर देखने को ज़रूर मिला है। इसके बाद आपको सामने दिखाएंगे, जब हम Ghazipur Border से जब ऊपर की ओर बढ़ते हैं, जब हम ऊपर जहां पर ये पुल मौजूद दिख रहा होगा आपको, जो फ्लाईओवर है, फ्लाईओवर के उधर से एक मंच लगाया गया है जहां से नेता संबोधित करते हैं। उसके नीचे जहां तमाम पहले भीड़ देखने को मिलती थी, जहां तंबू थे, जहां पर बुक स्टॉल लगाए जाते थे, जहां पर खाना खाने की व्यवस्थाएं की जाती थी, जहां पर लंगर चलवाया जाता था, उन व्यवस्थाओं को भी रातों रात, ये देखिए आप सामने आपको तस्वीरें दिख रही होंगी, रातों रात वो जो तंबू हैं, जो यहाँ पर जो टेंट लगे हुए थे, वो भी कहीं ना कहीं यहाँ से गायब और नदारद नज़र आ रहे हैं। इसके साथ ही जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पर जो पहले जिस तरीके से गाड़ियाँ थी, वॉलंटियर्स थे और जिस तरीके से वो लोग यहाँ पर नज़र बनाए रखते थे, वो भी अब नज़र नहीं आ रहे। इसके साथ ही जो यहाँ पर पहले लगातार जो जाम की स्थिति बनी रहती थी, जो गाड़ियाँ थीं, यहाँ से निकलने का भी जो था वक्त नहीं मिलता था, जो मौका नहीं मिलता था, आज वो तस्वीरें नज़र नहीं आ रही। इसके साथ ही आपको बता दूं कि यहाँ पर पहले वॉलंटियर्स का लगातार यहाँ पर पहले ट्रैक्टर जो थे उनके साथ ही यहाँ पर और गाड़ियाँ भी चलती रहती थी जिसमें लोग जो थे वो नज़र रखते थे, लेकिन आज स्थिति थोड़ी सी फ़र्क देखने को मिल रहा है। हालांकि किसानों ने जो कल जो भी घटना हुई है उसकी निंदा की है, उसकी घोर निंदा करते हुए किसानों ने कहा है कि इस तरीके की चीज़ें जो थी वो नहीं होनी चाहिए थी और उन्होंने इसके लिए कहीं ना कहीं सरकार को आरोपी ठहराया है। लेकिन आगे क्या कुछ होगा, एक फरवरी को जो मार्च की बात बताई गई थी उस पर अभी विचार करने की बात की गई है और बताया गया है कि आज दो बजे के आसपास संयुक्त मोर्चा की एक मीटिंग होनी है, जो मीटिंग शायद अभी चल भी रही होगी। उस मीटिंग में आगे की रणनीति पर जो फैसला लिया जाएगा उसके बाद आगे की तस्वीरें तय होंगी, आगे की जो तारीखें हैं वो तय होंगी। हालांकि किसानों ने इस चीज़ को साफ कर दिया है, किसान नेताओं ने साफ बताया है कि जो कुछ कल हुआ उससे एक सीख मिली है, उससे एक सीख मिली है कि अब आगे जो भी कुछ होता है उस पर एक व्यापक चर्चा की जाएगी, उसके लिए एक अलग से रणनीति बनाई जाएगी, जिसके बाद आगे के इंतजाम जो हैं उनको ध्यान से देखा जाएगा, उन पर नज़र रखी जाएगी। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, जो पुल है जिसमें जहां पर पूरी तरीके से जो चीज़ें चलती थी, जहां से पूरी व्यवस्थाओं पर नज़र रखी जाती थी, जहां पर तमाम किसान नेता आते थे, चीज़ों को संबोधित करते थे, वहां जो नीचे नज़ारा था इससे पहले अलग नज़ारा देखने को मिलता था। जहां पर इतनी भीड़ होती थी कि चलना भी मुश्किल हो, जहां पर गाड़ियों का जो लगातार जो जाम है वो लगातार लगा रहता था। लेकिन कल की घटना के बाद से यहाँ पर फ़र्क असर जरूर देखने को मिल रहा है। हालांकि किसान नेताओं ने इसको साफ साफ मना किया है। उनका कहना है कि ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, जो आंदोलन है वो लगातार जारी रहेगा और ऊर्जावान रहेगा। ऊर्जा में ज़रा भी कमी नहीं है, जोश में ज़रा भी कमी नहीं है। लेकिन इसके बाद तस्वीरें जो हैं वो कुछ और ही बयां करती हैं। जब यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर लोकल के जो लोग हैं, लोकल के जो बच्चे हैं, वो यहाँ पर ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। जो किसान जो यहाँ पर पहले खाना खाते थे, जिस हिसाब से जो पहले लंगर चल रहा था, वो तस्वीरें कहीं ना कहीं यहाँ से गुम नज़र आ रही हैं, नदारद नज़र आ रही हैं। इसका असर किस तरीके से आगे और पड़ेगा वो आने वाले दिनों में और ज़्यादा जो तस्वीर है वो साफ़ हो जाएगी। लेकिन कल की जो चीज़ें हुई, कल जिस तरीके से गणतंत्र पर जिस तरीके से शर्मनाक करने वाली जो तस्वीरें सामने आई, उसके बाद फ़र्क जो है Ghazipur Border पर देखने को मिल रहा है। Ghazipur Border पर जो अभी भी जो किसान नेता मौजूद हैं, उन्होंने जैसा कि बताया कि ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जब हम ग्राउंड ज़ीरो पर जाकर जब जांच करते हैं, जब पता करते हैं, तो तस्वीरें जो हैं वो सही सही तस्वीर बयां करती हैं। जो तस्वीरें हैं वो कभी झूठ नहीं बोलती, तस्वीरें जो हैं वो सच जो है वो सामने रखती हैं। यहाँ पर जो पहले जो कई ऐसे लोग मौजूद थे जिनको आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, जो इस पूरे आंदोलन के दौरान जो मुखर होकर नज़र आए, वो आज कहीं ना कहीं नज़र नहीं आते। जो लोग मुखर होकर जो तमाम जो वीडियोज़ में दिखते थे, जो लोग खड़े होकर जो बोलते थे कि आंदोलन और ज़्यादा बड़ा होने वाला है, या आंदोलन जब तक कानून वापस नहीं हो जाते तब तक हम यहीं डटे रहेंगे, लेकिन आज की तारीख में वो किसान नेता यहाँ पर मौजूद नहीं आ रहे। यहाँ पर जो परिस्थितियाँ हैं वो हल्की होती जा रही हैं। जिस तरीके से जब हम पहले देखते थे यहाँ पर भीड़ का जो सैलाब था, वो सैलाब कहीं ना कहीं डगमगा गया है। वो सैलाब जो है वो किनारे लग गया है, या वो सैलाब जो है उसमें फ़र्क देखने को या असर देखने को मिला है। आगे क्या कुछ होता है, किस तरीके की तस्वीरें आती हैं, वो तो आने वाला वक्त बताएगा। जो लेकिन जो संसद मार्च है उस पर अब सबकी नज़र रहने वाली है, क्योंकि जो व्यवस्थाओं में जो कल कमी देखी गई, किसान कह रहे हैं कि दिल्ली पुलिस की कमी है, दिल्ली पुलिस का कहना है कि किसानों ने उनकी बात नहीं मानी और वादा खिलाफी की है। लेकिन अब क्या, अब पूरा देश जो है ये देखना चाहता है कि जिस तरीके से जो राजस्व को नुकसान हुआ, जिस तरफ एक तरफ जो किसान कह रहे हैं, किसान कह रहे हैं कि उनके ट्रैक्टर टूटे, वहीं दिल्ली पुलिस कह रही है कि उनकी गाड़ियां टूटी, किसान कह रहे हैं कि उनके ऊपर लाठीचार्ज हुआ, लेकिन दिल्ली पुलिस कह रही है कि उनके साथ मारपीट की गई। इन दोनों के बीच में तस्वीर क्या कुछ है, क्या कौन सही कह रहा है, कौन गलत कह रहा है, ये सब तो जांच का विषय हो जाता है। लेकिन जब आंदोलन की बात करें तो आंदोलन में इसका फ़र्क देखने को ज़रूर मिला है। यहाँ से जब हम ऊपर बढ़ते हैं, ऊपर बढ़ते हुए जब हम देखते हैं, जहाँ आपको बताऊंगा कि हम लोग ऊपर आ चुके हैं, ये फ्लाईओवर है जहाँ पहले तमाम तरीके के लंगर चल रहे थे, बड़े बड़े टेंट टाइप के लगे हुए थे, बड़ी बड़ी चीज़ें यहाँ पर नज़र आती थी, वहाँ अब जो संख्या है वो कम होती नज़र आ रही है। आपको बता दूं कि ये जहाँ से हम चढ़ते हैं, जहाँ से हम चढ़ के जब मंच की तरफ जाते हैं, यहाँ पर पहले सीढ़ियों पे कदम रखने के लिए जगह नहीं होती थी, लेकिन आज सीढ़ियाँ भी साफ नज़र आ रही हैं। इसके बाद जब नीचे उतरते हैं, सामने जो मंच आपको दिखाई दे रहा होगा जहां से नेता जो है वो संबोधित करते हैं, वहां भी आज कई चादरें आप देख रहे होंगे। जो ये हरी चादर है जो मंच के पीछे जो नज़र आती हैं वो खाली नज़र आ रही हैं। यहाँ तक जो पहले लोग थे वो अब नहीं दिख रहे, लेकिन हाँ वो मंच जो है जहाँ पर किसान नेता संबोधित कर रहे थे वो अभी भी फ़िलहाल वहाँ से संबोधित कर रहे हैं। इसके बाद आपको आगे की भी तस्वीरें दिखा देते हैं। आगे की तस्वीरें यहाँ जब हम यहाँ से यहाँ की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पर जो यहाँ पर जो तमाम किसान जो अभी तक लाखों की संख्या में यहाँ पर जो मौजूद थे, जब जो आंदोलन था वो अपनी चरम स्थिति में मौजूद था, आज से दो या तीन दिन पहले तक यहाँ की जो तस्वीरें थी, यहाँ पर चलना मुश्किल हो पा रहा था। यहाँ मैं आपको बता दूं कि लंगर जो था, व्यवस्थाएं जो थी वो बहुत विशालकाय थी। यहाँ पर प्याज कट रहे थे, यहाँ पर टमाटर कट रहे थे, यहाँ पर तमाम चीज़ें हो रही थी, यहाँ पर सब्जियाँ बन रही थी, एक त, एक तरह की सब्जियाँ बन रही थी। यहाँ पर मैगी भी देखी गई बनते हुए, यहाँ पर पिज़्ज़ा भी बनते हुए देखा गया। यहाँ पर जो तमाम चीज़ें थी, दूर दूर तक तस्वीरें आपको दिखा दूँ, आज तस्वीरें हल्की हो चुकी हैं। आपको बता दूं कि जिस तरीके से जो कुछ भी हुआ उससे कहीं ना कहीं आंदोलन पे गहरी चोट पहुंची है। पहले ही बताया गया था और पहले से इस बात का हर किसी को इल्म था कि आंदोलन पर जब हिंसा की मार पड़ती है तो सबसे पहले आंदोलन की कमर टूट जाती है और ऐसे में ये देखना लाजमी हो जाता है कि आज से दो तीन दिन की बाद जब समय बताएगा तो तस्वीरें क्या होंगी। Ghazipur Border से कैमरामैन सरताज के साथ मैं काविन चौहान, NewZ World India के लिए।